तो क्याबिनेट में एक दिन चर्चा हो रही थी तो ममता जी ने ओफर किया कि वो स्वेम होस्टेज बनके जाएंगी वहाँ पर और शर्त ही होनी चाहिए कि बाकि जो होस्टेजेज हैं उनको आतंगवादी छोड़ दे और वो उनके कबजे में चली जाएंगी और जो को कुर्बानी देनी पड़ेगी वो कुर्बानी देगी देश के लिए तो आज ऐसी सारी ताक्तों को इकठे आने की ज़रूरत है बंगाल में चुना होने जा रहे हैं इसमें कोई शक नहीं है कि द्रिन्मुल कॉंग्रेस बहुत थंपिंग मजॉरिटी के साथ सप्ता में वापिस आएगी लेकिन मुझे लगता है कि हम सबका कर्तव्य बनता है कि उस थंपिंग मजॉरिटी को और थंपिंग बने और बंगाल से एक संदेश जाये पूरे देश में कि देश अब इसको बर्दाष्ट नहीं करेगा जो कुछ मोदी और शाह दिल्ली से चला रहे हैं उसको देश अब बर्दाष्ट नहीं करेगा